मोहिनी मंत्र का परियोब वो इंसान करता है जो जीवन में अपनी स्रेणी को उष्ट बनाना चाहता है मोहिनी मंत्र इस ऐसी विद्या है जिसके जरिये इंसान एक दुनियावी मायाजाल में परसिद हो जाता है मोहिनी मंत्र और वंशी करन मंत्र इनका दोनों का परभाव अलग अलग होता है उनका नजरिया होता है वो भी अलग अलग होता है और मोहिनी मंत्र का ही आपको इस विडियो में हम जानकारी देंगे रहे हैं तो आप ध्यान से सुनें मोयने मंत्र करने वाले इंसान को एकांत, शान्त और पूरे ही ध्यान योग के साथ में और पुरन रोपसे ब्रहम्र सर्य का पालन करते हुए मोयने मंत्र की साधना करने के बाद में इंसान को किसी से कुछ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि यार तु मेरा काम कर दे आपको केवल सोचना है और उसको कहना है वो कर देगा ज्यादा उससे कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि तुझे करना पड़ेगा कि मेरा यह करना है कि आपसे निवेदन है कि ऐसा खुश करने की चरूरत नहीं पड़ती हैं, वो मन में सोचता है और उसको कह देता है कि यह कर दे, वो कर देता है, आपसे सवाल जवाब नहीं करते हैं, ऐसे बहुत सारे नेता लोग हैं, बड़े-बड़े एक्टर्स हैं, ऐसे महान लोग होते ह हैं, जो प्रासिनकाल में भी ऐसे लोग होते थे वो यह साधनाई करते थे, विचिस कर मोहिनी मंत्र जैसे साधनाई, यह जैसे बड़े नेता होते हैं, तो उसका क्या होता है, कि भाई, जहां पर भी जाता है, उसकी परसीदी होनी चाहिए, जहने लोग उसको मानने किसी को तो वो कुछ पैसे दे के होत मांग नहीं सकता, उसकी कुछ परसीदी होनी चाहिए, यानि वो जब भी जाये तो लोगों के दिल में एक अच्छा ही लगनी चाहिए, कि कुछ पल के लिए ही लगने लेकिन लगनी चाहिए, ताकि वो उसको माने और उसको बोर दे, न बॉडी का पॉवर है वो एक अधर्षय सक्ति के जरिए संबाला जा रहा है याने उसकी जो आंत्री कुर्जा है वो एक अधर्षय सक्ति के जरिए कंट्रोल की जा रही है और उस सक्ति के जरिए उसकी बॉडी को फरसिद बनाया जा रहा है याने दुनियावी नजरों में और बहुत कुछ है, लेकिन वो अखीकत में दुनियावी नजर से थोड़े अलाग है। जब वो आते हैं तो लोग उसको परसिद करते हैं और लोग उसको बोड़ दे के सुनाम विजिय बनाते हैं। लेकिन जाने के बाद में जब वो जाते हैं तो फिर कुछ दिनों बाद में वो ही लोग को कहते हैं तो यह एक मोहिनी माया जाल इसी का एक प्रभाव होता है। यह क्या होता है कि किसी को अपने कर्मो के फल के अनुशार इसको अपने सात में चलता है। अपने नजरिये में जहां पे भी वो देखता है जिसके पर्ति देखके अगर मुश्करा लेता है तो सामने वाला ओतोमेटिकली कंट्रोल हो जाता है जैसे उसके मंत्र कर दिया लेकिन एक उसके सामने देखके केवल मुश्कान दी है तो बस इस परकार से इसका परभाव होता उनने का प्रवाव होता है जिनमें ऐसा अलक्षन नहीं होता है, वո मंछों का जब WILL करते हैं मंत्रों का जब करने के लिए उसको एक सन्यासरी की तरह रहना पड़ता है, एकांथ में रहना पड़ता है इसके लावा उचको हमेशा ब्रह्म सले का सुद्ध वातावरन का पालन करना पड़ता है मोहिनी मंत्र का बगवान विश्णू ने भी प्रियोग किया था जब श्रमंदर मंधन हुआ था उश्रमे मोहिनी का रूप लिया था बगवान विश्णू ने और मतलब राक्षा सोसे वगेरा जीत हासिल की थी तो ये आपको सब ये कहानी पता ही होगा तो ये एक मोहिनी मंत्र का मतलब माया जाल है जिसको करने के बाद में बड़े-बड़े कहीं से भी लोग है जो देखने वाल हैं इसको एक दम देखते ही उसके वस में हो जाते हैं और उनके पड़्तियुंका आभार परकट करने लगते हैं उनके मतलब वावाई करने लग जाते हैं यह होता है मोहिनी मंत्रों का परभा होता है ऐसी आपि शुद्वातावरंड में कर सकते हैं अपने एकांत कमरे में कर सकते हैं, जब तक शादनाय सलती हैं, आम लोगों से मिलना चलना बंद करना पड़ता हैं और हमेशा अपने मन में एक धारना के साथ में शुद्ध और शांत वातावरण से इस मंत्रों को चलाना पड़ता हैं जब इनके मंत्र तरीके से सिद्वारान से चलते हैं तो कुछ दिनों में कुछ महिनों में इनकी सिद्धी हो जाती है और जुआ से भी लिखेंगे निकल रहे हैं जिस गली मौले से सड़क से निकल रहे हैं और आप किसी से बात कर रहे हैं और वहां पर आपके मुझे से आटोमेटिंग ऐसी बात निकलेगी कि आपसे एक बात सुन रहे और प्रभाव होता है । ज़िसे होना सुरूव होगा का spontra बात को सुनो तहुरु एक प्रभाव होता है ये होते हैं मोहिने मानुदा जब नताएं बड़े बड़े नेता हैं ऐसे हदक भी बहुत हैं कोई बेताल के साढ़नां के और टर्राइल ला सतर्बak प्राहिक करते हैं और प्राइलको चांशिο कोई बेताल की शादनाई करते थी, कोई किसी परियोग की करते थी, कोई किसी और की करते थी, ऐसी सादनाई करते थी, कोई अक्षा कोई करते थी, बहुत सारी सक्तियां होती थी जिनकी सादनाई करते थी, और वो अपने जीवन को विचिय बनाते थी, यह मंत्रों का परभाव होता है अगर आप करना चाहें तो करें और अपने जीवन को बदल सकते हैं लेकिन मेरा कहना यह होगा कि यह मंत्रा हैं बहुत सुद्धा के साथ में करने पड़ते हैं इसमें टाइम भी लगता हैं कोई जरूरी नहीं है कि आपको यह कुछ दिनों में सिद्ध हो जाए कुछ म कि महिने ऊसारी शिक्ति सब्सक्राइं है मरे नहीं बने से अब भी जाए लेको उसकार आप आराम से और o स्वियृ गुरु मुख से किसी विशेश सन्यास से लेकर करते हैं तो उसमें आपको बहुत ज्यादा याने 99% सिद्ध होने का मतलब शपल होने का एक शंकेत होता है वो एक विशेश परभाव होता है उसका तो आज के वीडियो में इतना ही आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर किजिएगा और ध्यान रखिएगा कि आप अगर आपसे जितना हो सकता है उतना किसी ना किसी मतलब सादक के अंडर में रहके साए एक दिन रहे या दस दिन रहे ऐसी कुछ न कुछ साथ नहीं करे ताकि उसका बहुत ज्यादा परभाव रहेगा हर हर मादेव ज्यस्रिमा